दोस्तों क्या आपको पता है कि एक बार भगवान सीव ने क्रोध में आकर ब्रहमांड को रचने वाले ब्रहमाजी का ही सरकार दिया जी हाँ दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं हमारे हिंदु धरम में तीन प्रधान देव माने जाते हैं ब्रहमा विष्णू तथा महेश जिसमें ब्रहमा को संसार का रच्यता बताया गया है तो वहीं विष्णू पालन करता है तथा महादेव सिव संसार के सनहारक है पुराणे कथा के अनूसार सिब्जी ने ब्रमा को उत्पन्न किया था तर था फिर ब्रमा जी ने सृष्ठी की रचना कर डाली थी दोस्तो ब्रमा द्वारा स्रिष्टी निर्माड के समय एक कथा का वड़न किया जाता है कहा जाता है कि जब ब्रमा मानसिक स्रिष्टी से विस्तार नहीं कर सके तो उन्होंने एक सुन्दर कन्या देवी का निर्माड किया जिसका नाम सतरूपा था सत रूपा को सर्श्वती, संधिया या ब्रहमी सहित विभिन नामों से जाना जाता है सत रूपा दोस्तो बहुत सुन्दर थी जब भर्मा जी ने सत रूपा को देखा तो बहुत तुरंत उनके प्रती आकरशित हो गए उन्होंने इससे पहले कभी ऐसी सुन्दरता देखी ही नहीं थी भर्मा जी सत रूपा का पीछा करने लगे भर्मा के नजरों से अपनी रक्षा करने के लिए सत रूपा विभिन दिशाव में जाने लगी दोस्तों क्योंकि इस सतरूपा का निर्मान स्वाइम ब्रमा जी ने किया था तो एक प्रकार से वह उनकी पेटी थी परन्तु फिर भी ब्रमा जी जहां भी देवी सतरूपा जाती उन पर नदर रखने के लिए ब्रमा जी उस दिशा के और ही चल पड़ते इस परकार उनके हर दिशाओं में एक सर उत्पन्न हो गया भ्रमा के पांच सिर हो गए हर तरफ एक सिर और पांच वाज सिर चार सिरों के उपर विक्षित हो गया भ्रमा जी के इन कारियों से देवी सतरूपा बहुत हतास वो बेचेन हो गई उस समय भर्मा जी के इन सभी कारियों को महादेव संकर जी देख रहे थे तथा वह भर्मा जी के इस किर्टी को देखकर बहुत क्रोधित हो गए तथा उशीफल भर्मा जी के समी परकट होकर उन्हांने भर्मा का पाँचवा सरकार दिया तथा उन्हें स्राब दिया कि सत्रुपा तुम्हारे द्वारा उत्पन की गई है इसलिए बहुत पुत्री है इस तरह सत्रुपा पर नजर डालना अत्यांतर गलत है तुम आपवित्र हो चुके हो इसलिए आज से तुम तृदेव की पूजा में सम्मलित किये नहीं जाओगे तथा ब्रमान में तुम्हारी पूजा का कोई उचित इस्थान नहीं होगा इस घटना के बाद ब्रमा ने हर मूँ से एक वेद का पाठ किया तथा अपने पापों को कम करने का प्रियास किया दोस्तों ऐसा माना जाता है कि आज भी ब्रमा जी की पूजा नहीं की जाती और ब्रमा जी के पूरे देश में का मंदिर है तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही धन्यों दोस्तों अभी के लिए इतना ही धन्यों